नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम आपके लिए खबर लेकर आए हैं पीटीआई शिक्षकों से संबंधित। तो साथियों, दिसंबर हो गया दो और पीटीआई शिक्षकों के धरने को हो गए 170 दिन, लेकिन अभी तक सरकार नहीं है इन बर्खास्त पीटीआई शिक्षकों की बहाली के लिए गंभीर। ये गंभीर आरोप लगाए हैं पीटीआई शिक्षकों ने। दैनिक भास्कर भिवानी की तरफ से खबर है और पीटीआई शिक्षकों ने दी है सरकार को चेतावनी कड़े लहजे में, नहीं किया समायोजित तो हम बैठेंगे आमरण अनशन पर। तो साथियों, पूरी खबर क्या है, पूरी खबर जानने के लिए वीडियो को कंप्लीट देखना और वीडियो को इतना अधिक शेयर करना, इतना अधिक शेयर करना कि ये वीडियो उन सरकार के नुमाइंदों के पास जाकर उनके कान खोले कि पीटीआई शिक्षक किस बदतर हालत में है आज उनका जीवन, क्यों है वो इतने नाराज, क्यों है इतने क्रोधित और क्यों है इतने दुखी अपनी नौकरी को लेकर। उनकी उस पीड़ा को वहां तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को इतना शेयर कर दो कि इनकी पीड़ा उन बेरहमों के पास जाए। तो साथियों, खबर है दैनिक भास्कर भिवानी की ओर से, शारीरिक शिक्षकों की मांग के प्रति गंभीर नहीं है सरकार, ये कहना है बलजीत सिंह जी का। लघु सचिवालय के बाहर चल रहे धरने प्रदर्शन को 170 दिन हो चुके हैं, लेकिन ये गठबंधन की सरकार पीटीआई की मांग के प्रति जरा सी भी गंभीर नहीं दिखाई दे रही। यह कहना है पीटीआई बलजीत तालुका। तो साथियों, इस दौरान सभी शारीरिक शिक्षकों व जन संगठनों के प्रतिनिधियों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर रोष प्रकट किया। इस अवसर पर करमजीत दुर्जनपुर, उदयभान, सुरेंद्र सिंह खरक, जयप्रकाश बैठे, हरियाणा विद्यालय अध्यापक संघ के अजीत राठी, जगरोशन, सर्व कर्मचारी संघ से राकेश मलिक, हेमसा से मुकेश कुमार, राजेश लांबा, विनोद पिंकू, हरस से राम निवास तालू, Sant Kumar, Haryana primary teacher association से जगवीर कासनिया, अशोक चाहर ने कहा कि सरकार की कथनी और करनी में अंतर है। पीटीआई अपनी जायज मांग के लिए संघर्षरत है, लेकिन सरकार अभी तक उनकी मांगों को करने में सफल नहीं हुई है। उनकी मांगों के लिए उनका ध्यान अभी तक नहीं आया है। तो उन्होंने सरकार से मांग करते हुए कहा कि सरकार जल्द से जल्द इन पीटीआई अध्यापकों को शिक्षा विभाग में समायोजित कर, करे, अन्यथा सभी कर्मचारी संगठन व सामाजिक संगठन मिलकर आंदोलन करेंगे। तो साथियों, अगर आपको चैनल द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही है और चैनल के प्रति आप भी निष्ठावान हैं और चैनल के को आप भी समर्थन देते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को इतना अधिक शेयर करना कि ये वीडियो पहुंच जाए सरकार के हर नुमाइंदे के पास और झुक जाए उनका सिर शर्म से और कर दे बहाली इन उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई शिक्षकों की और बच जाए इनके परिवार, हो जाए इनका भी जीवन दोबारा उसी तरह पटरी पर और आ जाए इनके घरों में भी रोशनी, आ जाए इनके घरों में भी खुशी। तो साथियों, इस वीडियो के साथ आज का इसी वीडियो में इतना ही। आगे जल्द मिलेंगे बहाली की खबर लेकर चंद ही घंटों में और जल्दी ही। तो आज की इस वीडियो के साथ धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।